चलिए आज हम लोग शुरू करते हैं एग्जाम्पल नंबर 21 से। इसमें हमें पूछा गया find the eleventh term from the end of the A P. एक A.P हमारे पास गिवन है और पीछे से अगर हम लोग काउंट करना शुरू करें तो पीछे से काउंट करके मुझे जो इलेवेंथ term आएगा वो बताना है। अब देखो, अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन करें उसमें हम लोग A.P के आगे वाले तरफ से, आगे वाले साइड से हम लोग कोई term फाइंड करते थे, हंड्रेड एंड फिफ्थ term या ट्वेंटी term, और उसके लिए हम लोग क्या फार्मूला यूज करते थे, that T N is equals to A plus N minus one D. हम लोग ये फार्मूला यूज करते थे, T N is equals to A plus N minus one D. But अब क्या करना है हमें, हमें पीछे से ना शुरू करना है, सिक्सटी माइनस सिक्सटी टू, जैसे पीछे से हमारा first term है, पीछे से first term है। अच्छा, माइनस सिक्सटी टू से पहले भी कुछ एक term होगा, उसके पहले भी कुछ होगा, तो पीछे से जब आप ग्यारहवां term काउंट करेंगे तो आपको बताना है वो term कौन सा होगा। तो देखिए इसके लिए ये फॉर्मूला है nth term from the end of an A.P। तो ए आपको पता होगा first term, that is यहां पर हमारा टेन, डी आपको पता ही होगा common difference, यानी कि आप किसी को भी किसी से दूसरे वाले को उसके पहले वाले से सब्ट्रैक्ट कर दो, यहां सेवन माइनस टेन करेंगे तो डी मेरा माइनस थ्री आ जाएगा, है ना, ए मेरा टेन आ जाएगा, और and L be the last term of the A.P। जैसे ये जो मेरा माइनस सिक्सटी टू था ये पीछे से first term था, है ना, और आगे से इसको लास्ट term बोलेंगे तो हम लोग इसको लास्ट term यानी कि एल बोलेंगे, लास्ट term. अब अगर मुझे nth term from the end निकालना है तो फॉर्मूला यूज करेंगे L minus N minus one और डी, ये फॉर्मूला यूज करेंगे। एल क्या है मेरा, एल है मेरा last term of the A.P, N मेरा क्या है कि कौन सा term हमें निकालना है, और डी क्या है, common difference है। तो आइए अब हम लोग इस क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अब फॉर्मूला आप लोग समझ चुके होंगे। चलिए इसको मैं इरेज करता हूं और फॉर्मूला बस अपने दिमाग में रखना है। तो मैं फॉर्मूला पहले लिख देता हूं, nth term from the end का। देखो ये ऊपर वाला क्या होगा, ये होगा L minus N minus one D. ये nth term अगर हमें फाइंड आउट करना है फ्रॉम पीछे साइड, तब ये फॉर्मूला यूज करेंगे। चलिए तो अच्छा, इसमें मुझे ए का तो कोई जरूरत ही नहीं दिख रहा है, तो ए हम लोग इस पे फाइंड आउट नहीं करेंगे। सबसे पहला हमारा जो एल का वैल्यू है देखते हैं लास्ट term. लास्ट term देखो क्या है मेरा, माइनस सिक्सटी टू, तो ये लिख दिया। इसके बाद मुझे एन चाहिए, एन क्या है तो जो जो term हमें निकालना है, जैसे यहाँ पर इलेवेंथ term निकालना था ना, तो एन मेरा हो जाएगा इलेवन। अच्छा, इसके बाद डी क्या है, तो डी निकालने के लिए मैंने सिखाया था किसी भी दूसरे term को उसके पहले वाले term से सब्ट्रैक्ट कर दो।
हर केस में किसी भी दूसरे, पूरे A.P में कोई भी एक दूसरा टर्म उसके पहले वाले टर्म से दोनों के बीच में सब्ट्रैक्शन हो जाएगा तो सेम मुझे नंबर मिलेगा, उसी को common difference बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम लोग लिखेंगे सेवन माइनस टेन जो कि है माइनस थ्री। आप सिमिलरली फोर माइनस सेवन भी करेंगे तो माइनस थ्री आएगा, यानी कि हर केस में वो सेम आएगा। चलिए अब हम लोग सॉल्व करते हैं। तो हमें निकालना है eleventh term from end is given by, ये फॉर्मूला लिख लेते हैं पहले हम लोग, L minus N minus one D, L का वैल्यू लगाओ minus sixty two minus N का वैल्यू इलेवन माइनस वन और डी है मेरा माइनस थ्री। इसको सॉल्व कर लेते हैं, माइनस सिक्सटी टू माइनस इलेवन में से एक गया तो ट्वेल्व और minus minus plus twelve three ज़ा थर्टी सिक्स। तो आप क्या करेंगे, सिक्सटी टू में से थर्टी सिक्स तो ये बच जाएगा छः, पाँच में से तीन जाएगा तो दो, यानी कि ये हो जाएगा हमारा minus twenty six answer, minus twenty six answer. ठीक है, इसमें कुछ गड़बड़ तो नहीं किया? अरे दस है ना, सॉरी ये दस है यहाँ पे, इलेवन में से वन गया तो <clears throat> ग्यारह में से एक जाएगा तो दस बचेगा ना, माइनस सिक्सटी टू और माइनस माइनस प्लस कर दो और दस और ये तीस हो जाएगा ना, तो कितना जाएगा, ये बचेगा दो और ये बचेगा तीस, minus thirty two is our answer. ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, लेकिन अब हमारे पास आ गए हैं वर्ड प्रॉब्लम्स। वर्ड प्रॉब्लम को करने के लिए आपको वो अभी का ऊपर का सारा कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए, because यहाँ पे कुछ और कॉन्सेप्ट्स मैं इंट्रोड्यूस करने वाला हूँ, तो कुछ बच्चों को शायद बहुत ज़्यादा तकलीफ हो ये समझने में, लेकिन ट्राई कर लीजिएगा। क्वेश्चन है, how many three digit numbers are divisible by seven? तीन डिजिट के कितने नंबर से जो सात से डिविजिबल होंगे? अच्छा, तीन डिजिट का नंबर शुरू कहाँ से होता है और अंत कहाँ से होता है? तो तीन डिजिट का नंबर जो है वो शुरू होता है सौ से। अच्छा, ये एंड कहाँ होगा? तो सौ से आप जाएंगे तो लास्ट तीन डिजिट का नंबर हमारा होता है ट्रिपल नाइन। लास्ट तीन डिजिट का नंबर होगा ट्रिपल नाइन। अब हमें देखना है कि सौ और ट्रिपल नाइन के बीच में सेवन से डिविजिबल कितने नंबर्स हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग सौ से ही लगा के सात को देखते हैं, क्या ये जा रहा है? तो सेवन वन जा करेंगे सेवन और ये थ्री। अब सोचो यहाँ थर्टी आ जा रहा है ना, तो सेवन के टेबल में थर्टी आता नहीं है, तो थर्टी के अगला कौन सा सेवन का मल्टीपल है? तो थर्टी फाइव। हम लोग क्या करेंगे, अगर ये हंड्रेड के जगह, अगर इस हंड्रेड के जगह हंड्रेड एंड फाइव रखें तो शायद ये अब फाइव टाइम्स में सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव कट जाएगा, है ना? अब ये हो गया हमारा तीन डिजिट का पहला नंबर जो कि सेवन से डिविजिबल है। तो हम लोग क्या लिखेंगे? पहला जो नंबर था वो 105 था। अच्छा इसके बाद कौन सा डिजिट सेवन से डिविजिबल होगा? तो इसमें सात ऐड कर दो, यानी कि 112। इसके बाद कौन सा डिजिट थ्री डिजिट नंबर सेवन से डिविजिबल होगा? इसमें और सात ऐड कर दो, यानी कि 119। तीन तक लाके छोड़ दो, उसके बाद डॉट डॉट डॉट। अब आते हैं 999 की तरफ, ठीक है। तो इसको भी हम लोग क्या करते हैं, इसको भी हम लोग सेवन से लगा के देखते हैं। तो सेवन से लगाया हमने 999 को, तो सेवन वन ज़ा सेवन, ये आ गया ट्वेंटी नाइन, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, ये हो गया हमारा नाइनटीन, तो सेवन टू ज़ा कर दिया फोर्टीन। अच्छा ये जा रहा है क्या? पांच रिमाइंडर बच जा रहा है ना। अब अगर सोचो ये नाइन के बदले यहां पर फोर रहता, उसके लिए क्या करना होगा, मुझे नाइन नाइन फोर लेना होगा। इन that case ये जो है, अगर मैं यहां नाइन नाइन फोर ले लूं तो यहां पर भी नीचे फोर उतरेगा। यही मेन दिमाग लगाना है, समझिएगा बात को। अगर मैंने यहां पर नाइन नाइन्टी फोर लिया होता तो भैया ये ऊपर से ए, यहां एक बचता है ट्वेंटी नाइन में से ट्वेंटी एट और ऊपर से चार आता, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन कट जा रहा है, यानी कि नाइन नाइन्टी फोर जो है मेरा नाइन नाइन्टी फोर वो मेरा लास्ट थ्री डिजिट का नंबर है जो कि सात से डिविजिबल है। और यही करने में मेन दिमाग लगाना है, क्योंकि ऐसे जब भी क्वेश्चन आएंगे, हो सकता है यहां पर रहे how many two digit numbers are divisible by three, how many three digit numbers are divisible by nine, ऐसे करके बहुत से क्वेश्चन। तो ये जो कॉन्सेप्ट है इसको पकड़ लेंगे तो हमारा काम चल जाएगा। तो देखने को क्या मिला मुझे कि ये वो सीरीज है जो मुझे जरूरत था। अब देखो बाकी क्वेश्चन में ना ये, अच्छा ये A.P के फॉर्म पे है, तो बाकी क्वेश्चन पे ये हमारा प्रोग्रेशन नहीं दिया रहता था, सॉरी बाकी के क्वेश्चन में दिया रहता था और हमें उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए बोला जाता था। लेकिन यहाँ पे हमारा ये सीरीज जो है, प्रोग्रेशन जो है, हमें निकालना पड़ा। अब एक बार चेक करो तो ये A.P में है क्या, A.P का क्वेश्चन है तो A.P में रहना चाहिए। फिर भी एक बार चलो हम लोग चेक करते हैं, हम लोग ढीठ लोग हैं ना, तो चेक करना बनता है। तो A.P में चेक करने के लिए क्या करते हैं, किसी दूसरे वाले नंबर को उसके पहले वाले से सब्ट्रैक्ट कर दो। तो जैसे मैंने क्या करा, 112 लिखा, 112 में से 105 सब्ट्रैक्ट कर दिया, उसके बाद 119 लिखा, 119 में से 112 सब्ट्रैक्ट कर दिया। क्या दोनों जगह पर मेरा सात आंसर आ रहा है? आप बोलेंगे बिल्कुल, यानी कि एक common difference एग्जिस्ट कर रहा है हर एक पेयर ऑफ नंबर में, तो बोलेंगे ये A.P में है। लेकिन चूंकि यहां पर A.P का ही क्वेश्चन है तो मेंशन नहीं करेंगे कि ये A.P में है या नहीं है, उससे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है।
हमें मतलब है सिर्फ इसको आगे सॉल्व करके इसको आंसर देने से। अब देखो हर क्वेश्चन में मैंने बोला कि मुझे सबसे पहले फाइंड आउट करना होगा ए, ए यानी कि मेरा first term, यहाँ साफ साफ दिख रहा है 105 है मेरा first term. इसके बाद होता है डी जो कि होता है common difference, तो देखो हमने डी अपना निकाल लिया है, क्या है मेरा डी, 7 है, ए और डी आ गया। अब बोला गया कि कितने 3 डिजिट के नंबर हैं जो 7 से डिविजिबल हैं, तो मैंने देखा कि भैया पहला 3 डिजिट का नंबर 105 था, दूसरा 112 था, तीसरा 119 था, आगे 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 चलते जाएं तो एंड का जो 3 डिजिट का नंबर है वो 994 है। तो अगर मैं ये निकाल लूं कि 994 इस A.P का कौन सा term है, 994 इस A.P का कौन सा term है, तो मुझे इससे पता चल जाएगा कि 994 का इस A.P में पोजीशन क्या है। 105 पहले पोजीशन पे है, 112 दूसरे पोजीशन पे, 119 तीसरे पोजीशन पे इस A.P के। इसी तरह से 994 किस पोजीशन पे है A.P के, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे फार्मूला यूज करेंगे T N equals to A plus N minus one और डी। टी एन के जगह आप क्या रखेंगे, 994 रख देंगे और ए और डी के पोजीशन पे आप उनका वैल्यू ए के बदले 105 प्लस एन माइनस वन और डी के बदले 7, इसको सॉल्व कर देंगे। तो देखो 994 और ये 105 उधर चला जाएगा, तो मैं करता हूं यहीं पे 994 में से 105 तो 9 बचा, ये 8 बचा और ये 8 बचा, मेरे पास आया 889 और 7 को इधर लेके आ जाओ, इक्वल्स टू आ जाएगा एन माइनस वन। तो देयरफॉर हम लोग क्या लिख सकते हैं, n minus one is equals to 7 से जाएगा क्या ये 889, सेवन वन ज़ा सेवन, अठारह, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और सेवन सेवन ज़ा, यानी कि 127 आ गया एन माइनस वन का वैल्यू। देयरफॉर मेरा एन का वैल्यू आ गया 127 plus one equals to 128, 128 आ गया मेरा एन का वैल्यू। अच्छा, इसका मतलब क्या होगा, 128 का मतलब कि टोटल मेरे पास टोटल, सॉरी पहले ऐसा समझ लो, 128 का मतलब ये जो, अ, 994 है ना, ये 128 term है ऑफ A.P, ये 128वां term है। तो देयरफॉर हम लोग लिख सकते हैं देयरफॉर 128 टर्म्स, या लिख लो 3 digit numbers are divisible by 7, are divisible बाई सेवन ठीक है? इस तरह का आपको बहुत सा क्वेश्चन मिल जाएगा अभी। हम लोग एक्सरसाइज भी बनाएँगे, वहाँ पर भी इस तरह का क्वेश्चन हमें बहुत सा मिलने वाला है। कॉन्सेप्ट बस पकड़ेंगे। तो ये जो A.P निकालना था ना इसमें इसमें दिक्कत बस वहीं आता है बिकॉज़ आगे का तो कॉन्सेप्ट अब सबको धीरे धीरे करके पता चली गया। A.P निकालना हमें एक दिक्कत वाला काम लगता है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अच्छा देखो ये फिर से उसी तरह का एक क्वेश्चन आ गया ना। इसमें क्या बोला गया? How many multiples of four lies between lie between ten and 250 10 और 250 के बीच में चार के कितने मल्टीपल आ रहे हैं? तो इसको भी करने का सेम तरीका, एकदम पेशेंस के साथ इसको देखिए, बहुत मजा आएगा। तो मुझे यानी कि कुछ भी देखो तो 10 के बीच में और इधर चले जाओ एंड में तो 250 इनके बीच में चार के जितने मल्टीपल हैं सब निकालो पहले। 10 के बाद चार का जो मल्टीपल आता है वो होता है 12 क्योंकि फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है। तो सबसे पहले मैंने लिखा 12 अच्छा 12 के बाद जो आता है वो होता है 16 16 के बाद जो होता है वो होता है 20 20 के बाद जो होता है 24 तीन या चार शुरुआत के निकाल दो, dot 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 लगाओ। अब मेरे पास है इधर 250 तो देखते हैं चार से डिविजिबल है तो ये आ जाएगा 24 और ये आ जाएगा एक। चार से डिविजिबल एग्जैक्टली नहीं है, इसे एक छोटा टर्म लेते हैं। चलो तो हम लोग 250 ना बोल के हम लोग चलो 246 ले लेते हैं। तो फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और ये बचा छः, ये बचा छः। तो क्या ये जाएगा? पॉसिबल है? अगर ये आठ रहता यहाँ पर तो ये टू से चला जाता है ना। अब देखो 250 के जस्ट पहले आता है दो सौ उनचास, तो दो सौ उनचास तो अगर चार से लगा के देख लो किसी कीमत पे नहीं कटता है, क्योंकि फोर सिक्स ट्वेंटी फोर आ जाता है और नाइन फोर के टेबल पे आता नहीं है। यानी कि 250 डिविजिबल है नहीं, हमने देख लिया, दो सौ उनचास है नहीं, यानी कि 248 वो लास्ट टर्म है, 250 के जस्ट पहले वो वाला टर्म है जो चार से डिविजिबल है। तो हम लोग यहाँ पर अपना A.P का जो लास्ट सीक्वेंस लिखेंगे, लास्ट टर्म लिखेंगे, वो होगा 248। यही समझना ज्यादा जरूरी है, इस A.P को फाइंड आउट करना। इन क्वेश्चंस में अगर आप A.P को निकालना जानते हैं कि A.P निकालेंगे कैसे तो क्वेश्चन बन जाएगा, अदरवाइज फिर वो प्रॉब्लम कर सकता है। चलिए, किसी भी A.P को निकालने के लिए हमारा सबसे पहला रूल क्या है कि मुझे ए चाहिए, तो ए first term है जो कि दिख रहा है साफ साफ 12, डी common difference है। तो भैया चार के मल्टीपल्स वाले हैं ना, इसके पहले सात के मल्टीपल्स वाले थे तो common difference सात, काउंट भी मत करना।
ऐसे देखना चाहो तो देख लो, सोलह सोलह में से बारह जाएगा तो चार, बीस में से सोलह जाएगा तो चार, चौबीस में से बीस जाएगा तो चार, यानी कि common difference तो चार है। क्योंकि क्वेश्चन में ही दे दिया ना, चार के मल्टीपल है तो चार चार के मल्टीपल है भैया तो डिफरेंस भी तो चार का ही आएगा ना। चलिए ए और डी आ गया। अब बोला गया कि टोटल कितने मल्टीपल्स हैं, यानी कि ये जो है जैसे मेरा ट्वेल्व first term था, सिक्सटीन सेकेंड टर्म था, ट्वेंटी थर्ड टर्म था, ट्वेंटी फोर फोर्थ टर्म था, इसी तरह से ये टू फोर्टी एट कौन सा टर्म होगा A.P का, इससे हमें पता चल जाएगा टोटल कितने टर्म्स हैं इस A.P में, वही होगा मेरा आंसर कि कितने मल्टीपल्स हैं चार के। तो देखो यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे फॉर्मूला फिर से T N equals to A plus N minus one D, और टी एन मान लेते हैं कि जो एनथ टर्म था मेरा, एनथ टर्म, उसी का पोजीशन निकालना है। तो मान लेते हैं कि ये मेरा एनथ टर्म था, है ना, तो एनथ टर्म के बदले लिख देते हैं two forty eight equals to A plus N minus one into D. इसमें से बारह चला गया तो छः बचा, तीन बचा, दो बचा और चार से डिवाइड कर दो तो ये मेरे पास एन माइनस वन बचा। तो देयरफॉर मैं क्या लिख सकता हूं, N minus one is equals to चार पाँच नौ। देयरफॉर एन मेरा आ गया फिफ्टी नाइन में एक ऐड कर दो तो एन आ गया मेरा सिक्सटी। अच्छा ये एन जो आया सिक्सटी, ये क्या है आप इसको भी समझिए। <clears throat> कहां चला गया, चार। तो एन ये सिक्सटी क्या है आपको इसको थोड़ा समझना होगा फिर से। तो एन सिक्सटी का मतलब ये जो मेरा टू फोर्टी एट था ये मेरा A.P का, इस A.P का सिक्सटीएथ टर्म था, साठवां टर्म था। जिस तरह से मेरा ये ट्वेल्व first term था, सिक्सटीन सेकेंड टर्म था, ट्वेंटी थर्ड टर्म था, ट्वेंटी फोर फोर्थ टर्म था, इसी तरह से टू फोर्टी एट सिक्सटीएथ साठवां टर्म है, यानी कि टोटल साठ मल्टीपल है, टोटल साठ नंबर है इस A.P में। ये जो A.P है बारह सोलह बीस चौबीस और एंड वाला टर्म टू फोर्टी एट, इस A.P में टोटल साठ टर्म्स हैं। तो देयरफॉर मैं लिखूंगा therefore sixty multiples of four lies between ten and two fifty। ठीक है, ये भी क्वेश्चन खत्म होता है। फिर आ गया एक वर्ड प्रॉब्लम। उफ, वर्ड प्रॉब्लम, एक तो वर्ड प्रॉब्लम से वैसे भी डर लगता है और एक्स्ट्रा क्वेश्चन कराने से और ज़्यादा पढ़ने का मन नहीं करता है, लेकिन फिर भी हम लोग इस वर्ड प्रॉब्लम को देखेंगे। देखिए बहुत ध्यान से समझते हैं इसको ना।
Tanvi joined her job in a company in the year दो हज़ार पंद्रह। दो हज़ार पंद्रह में मान लीजिए आप ही तन्वी हैं, आपने एक कंपनी ज्वाइन करा, एक मंथली सैलरी था, अरे बहुत अच्छा सैलरी है, आजकल के इंजीनियर्स को भी इतना सैलरी नहीं मिलता। एक मेरा दोस्त है, वो इंजीनियरिंग उसने अपने करने में ना लगभग बारह लाख रुपए खर्च किए, बारह लाख, है ना। वो उसकी सैलरी अभी लगभग है चार साल काम करने के बाद लगभग चौदह हज़ार रुपये है, फोर्टीन के, जिससे उसका खुद का खर्च नहीं निकलता है। तो इंजीनियरिंग करें तो अच्छे जगह से करें अगर प्लान कर रहे हैं तो, वरना ये सैलरी सबको नहीं मिलता ना। तो 2015 में आपने यानी कि तन्वी ने एक जॉब शुरू करा चालीस हजार रुपए के, अच्छा मंथली सैलरी, हाँ चालीस हजार रुपए का मंथली सैलरी और एनुअल इंक्रीमेंट ऑफ पच्चीस सौ रुपये, वाह भैया वाह, हर साल पच्चीस सौ रुपये बढ़ेगा। तो इसका कुछ भी करने से पहले तो मुझे A.P निकालना होगा ना, हमारा पहला काम वही है। तो देखो उसका सैलरी था, मतलब तुम्हारा ही सैलरी था मान लो, सपने तो देख लो, चालीस हजार रुपये था पहले साल में, और ये चालीस हजार सैलरी तुम्हारा था 2015 में, है ना। अच्छा अगले साल यानी कि 2016 में, उसके बाद 2017 में, एंड सो ऑन, ऐसे। तो देखो चालीस हजार रुपये तुम्हें मिला पहले महीने में, सॉरी पहले साल में, हर महीने चालीस हजार, उसके बाद अगले साल पच्चीस सौ रुपये का बढ़ोतरी होता है, तो पच्चीस सौ ऐड कर दो, जीरो जीरो पाँच दो, यानी कि 2016 में तुम्हें जो सैलरी मिलेगा, बहुत बढ़िया है भैया, बयालीस हजार पाँच सौ। अच्छा फिर 2017 में जाओगे तो फिर पच्चीस सौ रुपये सैलरी बढ़ जाएगा, तो हो गया ना पैंतालीस हजार रुपये। 2017 में पैंतालीस हजार रुपये मिल गया सर जी आपको, ठीक है। <coughs> अब बोला जा रहा है कि ऐसे ही तुम उसी कंपनी में डट के लगे हो, तो किस साल तुम्हारा सैलरी पैंसठ हजार रुपए का हो जाएगा? बाबा रे बाबा, पैंसठ हजार रुपए, ये सैलरी तुम्हारा किस ईयर में होगा? ये सैलरी किस ईयर में होगा? अब देखो समझना इसमें बहुत ज्यादा कुछ नहीं है, बस आप इसको ये सैलरी वैलरी का सिस्टम के अकॉर्डिंगली इसको समझे ही नहीं, उस सिस्टम से जाएँगे तो दिक्कत होगा। मैंने बोला सर जी कि मेरे पास एक A.P है, A.P का पहला term है चालीस हजार, दूसरा term बयालीस हजार पांच सौ, तीसरा term पैंतालीस हजार और A.P का लास्ट term पैंसठ हजार है, है ना। और मैं पूछूँ अगर कि बताओ ये पैंसठ हजार वाला जो term है ये कौन सा term है? जिस तरह से चालीस हजार first term है, बयालीस हजार पांच सौ सेकेंड term है, पैंतालीस हजार थर्ड term है, इसी तरह से ये पैंसठ हजार कौन सा term है? तो अभी यही सब तो हम लोग निकाल रहे हैं ना। तो A.P का क्वेश्चन है, पहले ए निकालेंगे। ए है मेरा यहां पर चालीस हजार रुपया, और डी निकालेंगे तो देखो हर साल इसी में दे दिया है कि पच्चीस सौ रुपये बढ़ रहा है, यानी कि किसी भी दो कॉन्सिक्यूटिव ईयर में पच्चीस सौ रुपये बढ़ रहा है। और तुम यहाँ कैलकुलेट भी कर सकते हो, बयालीस हजार पाँच सौ में से चालीस हजार तो पच्चीस सौ रुपये, ठीक है। और मेरा जो एनथ term है, मान लेते हैं ये पैंसठ सौ जो है मेरा, ये मेरा एनथ term है और हमें इसी का पोजीशन निकालना है ना, तो हम लोग यूज कर सकते हैं formula T N equals to A plus N minus one D, और टी एन के बदले आप रख देंगे पैंसठ, सॉरी सौ बोल रहा हूं यार, पैंसठ हजार, माफ करना, पैंसठ सौ का सैलरी नहीं, पैंसठ हजार का ना। ए देखो कितना है, ए है मेरा चालीस हजार प्लस एन माइनस वन और डी है मेरा पच्चीस सौ रुपए। तो सबसे पहले आप पैंसठ हजार में से चालीस हजार सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो आपको बचेगा जीरो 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 पांच और दो, है ना। इसमें आप पच्चीस सौ रुपए डिवाइड कर देंगे तो आपको मिलेगा एन माइनस वन। देखो दो जीरो कटा, दो जीरो कटा, पच्चीस में से एक और दस, तो एन माइनस वन आ गया दस, देयरफॉर एन आ गया मेरा इलेवन। अच्छा, एन इलेवन आ गया, इसका क्या मतलब है कि जिस तरह से ये चालीस हजार first term था, बयालीस हजार पांच सौ सेकेंड term था, पैंतालीस हजार थर्ड term था, इसी तरह से ये जो पैंसठ हजार है मेरा, ये इलेवेंथ term है ऑफ, ऑफ A.P, यानी कि 2005 से आपको यहां 11 साल आगे और आ जाना है। 2005 से 11 साल आगे और आ जाना है, तो इससे अगर हटा दो एक, यानी कि 11वां साल का एनुअल सैलरी ना, तो 2015 वाला उसमें हटा दो तो एक साल घटा, यानी कि 10 साल। आप 2015 से देखिए, 2015 मेरा पहला term था, बयालीस हजार पांच सौ दूसरा term था, तिरालीस, अ, प-, पैंतालीस हजार तीसरा, इसी तरह से ये इलेवेंथ term था। तो बोलेगा 2015 के बाद आपका सैलरी पैंसठ हजार किस में होगा, तो आप इसमें से एक घटा देंगे, यानी कि आपका आफ्टर टेन ईयर्स, 2015 में शुरू करा ना, तो आफ्टर टेन ईयर्स, अच्छा 2015 में अगर आप 10 साल ऐड कर दो तो 2025 होता है। तो after ten years that is on 2025, क्या लिख दिया मैंने, on 2025 annual salary, annual salary will be पैंसठ हजार रुपए, जो कि बहुत बढ़िया होता है। ठीक है, इस तरह से हमने एक और अपना वर्ड प्रॉब्लम खत्म कर लिया। अब अगर एक्सरसाइज आ गया हो, अच्छा चलो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, थोड़ा सा पेशेंस, एक क्वेश्चन और खत्म हो जाएगा।
इसमें देखते हैं। In new year Renu saved पचास रुपए in the first week then increased her weekly savings by सत्रह रुपए पचास पैसे। यानी कि अगर आप रेनू हैं तो ये पहले वीक का आपका सेविंग था पचास रुपए का। और आपने इंक्रीज करा अपना सेविंग वीकली सेविंग हर एक वीक आपको मान लो पॉकेट मनी मिलता था तो वीकली सेविंग सत्रह रुपए पचास पैसे से इंक्रीज कर रहे हो। तो पहले वीक में पचास रुपए था, उसमें सत्रह रुपए पचास पैसे ऐड कर दो तो आपके पास पचास पैसे इधर आ गया, सात और ये सिक्सटी सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसे आपका सेकेंड वीक का सेविंग था। अच्छा थर्ड वीक का तो फिर से इसमें सत्रह रुपये पचास पैसे ऐड कर दो तो ज़ीरो पाँच पाँच दस, सात सात चौदह और एक पंद्रह, छः और एक सात और एक आठ, यानी कि अब की आपके पास हो गए पिचासी रुपए एंड सो ऑन है ना? बोला जा रहा है कि एंथ वीक में तुम्हारा सेविंग हो गया दो सौ सात रुपए पचास पैसे। एंथ वीक में सेविंग हो गया दो सौ सात रुपए पचास पैसे। तो एन का वैल्यू बताओ। फिर से यार वही क्वेश्चन, ये मेरा first वीक का सेविंग, ये मेरा सेकेंड वीक का सेविंग, ये मेरा थर्ड वीक का सेविंग, ये मेरा एनथ वीक का सेविंग। तो बताओ किस वीक में तुमने दो सौ सात रुपए पचास पैसे पूरा सेव कर लिया? तो फिर तो वही कहानी है ना, मुझे एनथ टर्म का ही तो वैल्यू चाहिए। 207.50 इस A.P का कौन सा टर्म है? तो हर एक A.P के लिए मुझे चाहिए होता है ए, तो मैंने लिख दिया। मुझे चाहिए होता है डी। डी मेरा गिवन है कि हर एक सैलरी सेविंग जो है ना सत्रह रुपये पचास पैसे से डिफर कर रहा है। अगर ऐसा नहीं निकालना समझ में आए तो 67.50 में से फिफ्टी रुपीज़ घटा दो, 85 रुपीज़ में से 65 67.50 घटा के देख लो, आपको आंसर सेम मिलेगा। और ये जो है मेरा 207.50 एनथ टर्म ले लेते हैं। इसका फॉर्मूला हम लोग क्या यूज करेंगे, T N is equals to A plus N minus one into D. तो टी एन है मेरा दो सौ सात पॉइंट पाँच ज़ीरो, ए है मेरा fifty plus N minus one और डी है सेवनटीन पॉइंट फाइव ज़ीरो। तो सबसे पहले आप इसमें से 50 सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो आपको मिलेगा 0.50, इधर से 7, इधर से 5, इधर से 1 equals to N minus one और ये हो जाएगा 17.50।
तो इन कैलकुलेशंस में आपको क्या करना होगा, 157.50 में से अगले स्टेप में लिखो n minus one is equals to one fifty seven point five zero, इसमें से one seven point five zero हटाना होगा। तो आप इसको कितने बार में हटाएंगे, तो लगभग ये आपको सात पाँच नौ वन फाइव सेवन फाइव जीरो, चलो एक एक हटा दो और कैलकुलेट करके देख लेते हैं यार, क्योंकि कैलकुलेशन बच्चों को दिक्कत करता है। तो चलो 175 से मुझे हटाना है 1575, है ना। देखो ये 5 है, यानी कि एंड में 5 चाहिए। अगर 175 फाइव सिक्स ज़ा फाइव फाइव ज़ा लगा के देखते हैं, बहुत छोटा term आ रहा है। सिक्स ज़ा थर्टी हो जाएगा, सेवन ज़ा थर्टी फाइव हो सकता है, तो फिर से वन फाइव सेवन सेवन ज़ा करा, आ, तीन दो पाँच नहीं, यानी कि इसके बाद एट फाइव ज़ा फोर्टी यानी कि नाइन। आप वन सेवेंटी फाइव को नाइन से करिएगा तो आपको आंसर मिल जाएगा। फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव का फाइव हाथ में बचा चार, सात नौ तिरसठ, चार सड़सठ, सात छः नौ एक नौ सात, नौ एक नौ छः पंद्रह, यानी कि ये आपका नाइन टाइम्स में चला जा रहा है। तो एन माइनस वन आ गया नाइन, तो मेरा एन क्या आ गया नाइन प्लस वन यानी कि टेन। कहने का क्या मतलब है, कहने का ये मतलब है कि जिस तरह से 50 मेरा first term था, 67.5 सेकेंड term था, 85 थर्ड term था, इसी तरह से 207.5 मेरा टेंथ term है, टेंथ term ऑफ A.P. तो बस मुझे यहाँ पर n का वैल्यू ही निकालना था, तो आप सिंपली वहां पर क्या कर सकते हैं, n is equal to tenth, यानी कि आप टेंथ वीक में इतने रुपए दो सौ सात पॉइंट पचास रुपए बचा लेंगे। और सेविंग करना जीवन के लिए अच्छा भी होता है, तो आप, आ, एक ऐसा स्ट्रैटेजी बना के सेव भी कर सकते हैं। आज के वीडियो के लिए इतना ही। अब हमारे अगले वीडियो में हम लोग शुरू करेंगे इसका first एक्सरसाइज।